ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस यानी TMC 10 मार्च को पश्चिम बंगाल की सभी 42 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है। इसका यह मतलब हुआ कि पश्चिम बंगाल में पार्टी का कांग्रेस के साथ कोई गठबंधन नहीं है। TMC अकेले मैदान में उतर चुकी है। चलिए आपको बताते हैं कि TMC की इस लिस्ट के क्या मायने हैं, TMC के कौन से दिग्गज उम्मीदवार हैं और किसका टिकट कट गया है। इंडिया ब्लॉक की चर्चा जोरों पर थी। उम्मीद लगाई जा रही थी कि तमाम असहमतियों के बावजूद भी तृणमूल कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी एक साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन मामला सीट के बंटवारे को लेकर फंस गया। 2019 के लोकसभा चुनावों में पश्चिम बंगाल की कुल 42 लोकसभा सीटों में से कांग्रेस सिर्फ दो सीटें जीत पाई थी। बाकी 22 सीटों पर TMC और 18 सीटों पर बीजेपी ने जीत हासिल की थी। ममता बनर्जी पहले ही कह चुकी है कि असम और मेघालय में भी TMC चुनाव लड़ेगी। वहीं उत्तर प्रदेश में एक सीट पर चुनाव लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव से उनकी बातचीत चल रही है। कांग्रेस नेताओं के बयानों की माने तो ममता बनर्जी कांग्रेस को सिर्फ दो सीट देने को राजी थी, जिस पर पिछले चुनाव में कांग्रेस ने जीत हासिल की थी। TMC की ओर से सीट के ऐलान के बाद कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने एक्स पर लिखा था कि कांग्रेस शुरुआत से ही TMC से सीटों को लेकर एक सम्मानजनक साझेदारी की अपील करती रही है। कांग्रेस का हमेशा से कहना रहा है कि समझौते का हल एक तरफा ऐलानों से नहीं बल्कि बातचीत से होना चाहिए। कांग्रेस हमेशा से चाहती थी कि इंडिया ब्लॉक मिलकर बीजेपी का मुकाबला करे। अब TMC की लिस्ट पर नजर डालते हैं। कुल 12 महिलाओं को टिकट दिया गया है। टिकट पाने वाले छह उम्मीदवार मुस्लिम समुदाय से आते हैं। ममता सरकार में दो मौजूदा मंत्री हैं, एक पार्थ भौमिक और दूसरे बिप्लब मित्रा। बहरमपुर सीट भी खास बन गई है क्योंकि यहां से पार्टी ने पूर्व क्रिकेटर यूसुफ पठान को टिकट दिया है। ये सीट कांग्रेस नेता और संसद में विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी की पारंपरिक सीट है। अधीर रंजन बहरमपुर सीट से पांच बार सांसद चुने जा चुके हैं। साल 2014 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने साढ़े तीन लाख वोटों से जीत हासिल की थी और साल 2019 के चुनाव में भी उन्होंने अस्सी हजार से ज्यादा वोट हासिल किए थे। यूसुफ पठान को टिकट देकर यह साफ हो गया है कि ममता बनर्जी यहां से अल्पसंख्यक वोट अपने पाले में करने की कोशिश कर रही है। TMC सांसद Mahua Moitra, इन्हें आप सब जानते हैं, संसद की सबसे वोकल नेता। इनकी संसद से सदस्यता रद्द हो गई थी। इसके बावजूद Mahua Moitra पर फिर से भरोसा जताया गया है। हुआ यह था कि Mahua Moitra पर आरोप थे कि उन्होंने कथित तौर पर पैसे लेकर संसद में सवाल पूछे थे।
बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने आरोप लगाया था कि महुआ ने दर्शन हीरानंदानी नाम के कारोबारी से रिश्वत लेकर कारोबारी गौतम अडानी और पीएम मोदी को निशाना बनाने के लिए सवाल पूछे थे। इन आरोपों के बाद संसद की एथिक्स कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर Mahua Moitra को लोकसभा से निष्कासित कर दिया गया, लेकिन आगामी लोकसभा चुनाव के लिए पार्टी ने एक बार फिर उन्हें टिकट दिया है। वहीं पार्टी ने Nushrat Jahan का टिकट काट दिया है। बशीरहाट सीट से Nushrat Jahan की जगह पार्टी ने हाजी नुरुल इस्लाम को चुनावी मैदान में उतारा है। ये सीट भी खास है इसलिए क्योंकि बशीरहाट में ही संदेश खाली का इलाका आता है, जो अभी काफी चर्चा में है। संदेश खाली हिंसा को लेकर हुए विवाद में Nushrat Jahan की भूमिका और उनकी सक्रियता पर पार्टी में ही कई तरह के सवाल उठ रहे थे। मीडिया रिपोर्टों में तो दावा किया जा रहा था कि पार्टी के कई गुट उनके व्यवहार से भी खुश नहीं थे। उधर TMC ने अपनी लिस्ट में मौजूदा सात सांसदों का टिकट भी काट दिया है। इसमें बशीरहाट सीट से अभिनेत्री Nushrat Jahan और कोलकाता की जादवपुर सीट से अभिनेत्री मिमी चक्रवर्ती शामिल है। मिमी की जगह पार्टी ने साइनी घोष पर दाव चला है। इनके अलावा बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी के पिता शिशिर अधिकारी और भाई दिबेंदु अधिकारी का टिकट भी TMC ने काट दिया है। इसके अलावा अपरूपा पोद्दार, मोहन जातुआ, सुनील कुमार मंडल का भी टिकट काट दिया गया है। अब और बड़े चेहरों पर नजर डालते हैं जिन्हें टिकट मिला है। आसनसोल से शत्रुघ्न सिन्हा को एक बार फिर से टिकट दिया गया है। इसी सीट से बीजेपी ने सिन्हा के खिलाफ भोजपुरी गायक पवन सिंह को टिकट दिया था, लेकिन टिकट मिलने के एक दिन बाद ही पवन सिंह ने अपना टिकट वापस कर दिया था। ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी अपनी पारंपरिक डायमंड हार्बर सीट से ही चुनाव लड़ेंगे। बर्दवान के दुर्गापुर सीट से TMC ने पूर्व क्रिकेटर कीर्ति आजाद को मैदान में उतारा है। TMC ने बांकुड़ा के विष्णुपुर सीट से बीजेपी सांसद सौमित्रा खां की पत्नी सुजाता मंडल खां को टिकट दिया है। पार्टी ने मुकुटमणि अधिकारी को रानाघाट से टिकट दिया। मुकुटमणि अधिकारी ने दो तीन दिन पहले ही पार्टी ज्वाइन की है, इससे पहले वे बीजेपी में थे। लोकसभा चुनाव से जुड़ा हर अपडेट आपको इसी तरह Quint Hindi पर देखने और पढ़ने को मिलता रहेगा। और केवल अपडेट ही नहीं, हम खबर का मतलब भी समझाते हैं, इसलिए Quint Hindi को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और हमें सपोर्ट करने के लिए Quint Hindi का मेंबर भी जरूर बने।